Hello, good morning everyone, नमस्कार, स्वागत है आपका एमसीक्यू गियर अप बैच में। आज का जो हमारा चैप्टर है वो है बायो बायोमोलिक्यूल और पॉलीमर। नीट में बायोमोलिक्यूल और पॉलीमर पर हर साल एक क्वेश्चन आता है, यह फिक्स है, आ ही रहा है पिछले सालों से अगर आप पीवाईक्यू देखोगे तो। तो आज हम चैप्टर लेके आए हैं आप लोगों के लिए बायोमोलिक्यूल और पॉलीमर, उसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और मैक्सिमम क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। बायोमोलिक्यूल तो नीट वाले बहुत सॉल्व कर सकते हैं ईजिली, ठीक है, काफ़ी डिटेल में आप बायो में पढ़ते हो उनको, तो बायोमोलिक्यूल वाले क्वेश्चन आप बहुत ईजिली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन ये रहा। Glucose is an example of, glucose किसका एग्जाम्पल है? आप क्लासिफिकेशन करते हो फंक्शनल ग्रुप के बेस पर, अगर एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है तो आप उसको एल्डोज बोलोगे और कीटोन फंक्शनल ग्रुप है तो आप उसको कीटोज बोलोगे। और कार्बन के नंबर पर भी आप बोल सकते हो, चार कार्बन टेट्रोज है, पांच कार्बन पेंटोज है, सिक्स कार्बन हेक्सोज है। तो बोलिए भाई कौन सा इसमें आंसर हो जाएगा? ग्लूकोज is an, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। ग्लूकोज में एक फंक्शनल ग्रुप कौन सा होता है? एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप होता है और छह कार्बन होते हैं, तो आप इसको क्या बोल सकते हो? बिल्कुल करेक्ट है भाई, वन वन आंसर आप दे रहे हो। Aldo, aldo functional group aldehyde होता है और छह कार्बन होते हैं, इसलिए आप इसको बोल सकते हो एल्डोहेक्सोज। तो glucose is an aldohexose, first answer यहां पर इसका करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। ग्लूकोज की अगर बात करोगे तो वो एल्डोहेक्सोज है और फ्रक्टोज की अगर बात करोगे तो वो कीटोहेक्सोज है। हाँ भाई, राइबोज में चले जाओगे तो पांच कार्बन है, इसलिए वो एल्डोपेंटोज होता है। First answer is the correct answer. काफी इजी क्वेश्चन था ये। चलिए भाई नेक्स्ट चलते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ये रहा, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज is, glycosidic बंध है। बोलिए भाई ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कार्बोहाइड्रेट में जब मोनोसेकेराइड यूनिट कंबाइन होती है तो दो मोनोसेकेराइड यूनिट को जो कंबाइन करके बॉन्ड रखता है उस बॉन्ड को आप क्या बोलते हो? कौन सा बॉन्ड वो होता है? ऑप्शन दे रखे acetal linkage, ether linkage, ester linkage, amide linkage. तो मैं दो माल्टोज की मैं स्ट्रक्चर बना दूं, माल्टोज की स्ट्रक्चर ये देखी होगी आपने, ये है आधी अधूरी स्ट्रक्चर ही बना रहा हूं मैं, माल्टोज बोल दूं मैं इसको। यहां पर ये दो यूनिट है वो इससे जुड़ी होती है, इस बॉन्ड को क्या बोलते हैं बोलिए भाई। ये जो माल्टोज है उसकी मैंने स्ट्रक्चर बना दी है यहाँ पर, तो बोलो ये दो यूनिट है ये किससे जुड़ी हुई है? जो बॉन्ड है इस बॉन्ड को आप क्या बोल सकते हो? ये जो बॉन्ड है इस बॉन्ड को आप क्या बोल सकते हो जिससे दो मोनोसेकेराइड यूनिट जुड़ी हुई है? बोलिए भाई कौन सा बॉन्ड है ये? ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज आप इसको बोलते हो, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है। ये जो लिंकेज है ये कौन सा लिंकेज है? ये ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। तो ये लिंकेज कौन सा लिंकेज है उसने पूछ रखा है, किस टाइप का ये लिंकेज है बोलिए।
थर्ड आंसर दे रहे हैं। एस्टर नहीं है भाई, एस्टर तो पॉसिबल ही नहीं बेटा, एस्टर बहुत सारे लोग दे रहे हैं। एस्टर का तो मतलब ये हो गया सी ओ और फिर होना चाहिए, ये एस्टर होता है, तो एस्टर तो ये हो ही नहीं सकता। एस्टर आप आंसर दे रहे हो, एस्टर नहीं है भाई, गलत आंसर हो रहा है, एस्टर बॉन्ड नहीं है। ये जो बॉन्ड है ये केवल एक ऑक्सीजन है, ये एस्टर बॉन्ड नहीं है कीटो ग्रुप के साथ, ये एस्टर होता है, ये एस्टर है, सब लोग एस्टर बोल रहे हैं, तो यहां पर कीटो ग्रुप कहां है, है ही नहीं कीटो ग्रुप। ये अगर आप दोगे इसके अंदर आप ईथर में कंफ्यूज हो रहे हो, अगर इतना हो इधर भी कार्बन इधर भी कार्बन तो आप उसको ईथर बोलते हो, लेकिन समझना अगर ऐसा हो इधर की साइड फिर कार्बन कार्बन ही चलते, अगर ऐसा हो बेटा ऑक्सीजन कार्बन और यहां जो कार्बन है उसके साथ अगर एक और ऑक्सीजन अटैच हो, यहां पर आप देखो, यहां से अगर आप देखोगे तो यहां से देखना ये जो लिंकेज है ये इतना लिंकेज आपको देखना है, और ये जो लिंकेज है इसको आप बोलते हो एसिटल, ये जो लिंकेज है इसको आप बोलते हो एसिटल, या तो कीटल या फिर बोलोगे एसिटल। आंसर यहां पर फर्स्ट है, आंसर यहां पर फर्स्ट है, कंफ्यूज नहीं होना है। ये जो है जब भी ऐसा हो कार्बन के साथ इधर भी ऑक्सीजन हो इधर भी ऑक्सीजन हो और यहां पर फिर एच जुड़ा हो, तो उस केस में आप उसको क्या बोलोगे, एसिटल बोलोगे। इधर फिर कार्बन हो जाएगा, एसिटल आप उसको बोलोगे। और अगर यहां पर कार्बन हो, इधर भी कार्बन हो, इधर ऑक्सीजन हो, फिर ऑक्सीजन हो, उस केस में जो लिंकेज है उसको आप बोलोगे कीटल। क्या समझे, एसिटल लिंकेज है। यहां पर गड़बड़ आप कर सकते हो, ईथर नहीं है। मैक्सिमम लोग भाई एस्टर कुछ लोगों ने आंसर दिया था, लेकिन मैक्सिमम लोग ईथर समझ लेते हैं उसको इस ऑक्सीजन के कारण, लेकिन ईथर नहीं होता है, वो एसिटल होता है। कौन सा लिंकेज होता है, वो एसिटल होता है या फिर वो कीटल लिंकेज होता है। समझे। यहां पर देखो ये मैंने अंडरलाइन कर रखा है, कार्बन ओ और ओ हो, जब एक ही कार्बन पे दो ओ ओ इस तरह अटैच हो तो उसको एसिटल और कीटल आप बोलते हो। एल्डिहाइड से बना है तो एसिटल और कीटोन से बना है तो कीटल आप बोलोगे। आंसर यहाँ पर फर्स्ट होगा, कंफ्यूज नहीं होना है। फिर से बोल रहा हूँ, एग्जाम में अगर आता है तो ईथर आंसर नहीं दोगे, एसिटल या कीटल आंसर दोगे। क्लियर है? तो आंसर यहाँ पर बेटा फर्स्ट होगा। चले अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन हाइड्रोलाइसिस। भाई ईथर पढ़ा है सर, हमने ईथर पढ़ा था, श्योर है? नहीं बेटा, ईथर आपने पढ़ा होगा, ईथर वो आपने फिर कहीं से गलत पॉइंट उठा लिया, ईथर नहीं वो एसिटल ही होता है, ठीक है ना, एसिटल और कीटल होता है। चलिए, और अगर पूछा गया क्वेश्चन है तो उसके अंदर एसिटल कीटल ऑप्शन नहीं दे रखा होगा, तब आपने ईथर उसको दिया होगा, ठीक है भाई। चले इसके अंदर On hydrolysis of 1 mole of maltose, 2 monomer of D-glucose are obtained. These two glucose unit are linked together through a alpha glycosidic linkage between. Maltose के एक मोल के जल अपघटन पर डी ग्लूकोज, भाई माल्टोज में कहां पर लिंकेज होता है, जो ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है वो कहां होता है? अभी मैंने माल्टोज का स्ट्रक्चर बनाया था, माल्टोज में दो ग्लूकोज यूनिट होती है बेटा। ये माल्टोज का स्ट्रक्चर मैंने अभी भी बनाया था, वापस मैं एक बार माल्टोज का स्ट्रक्चर बना दूं। ऐसा स्ट्रक्चर होगा माल्टोज, दो अल्फा ग्लूकोज से ये बनता है माल्टोज, ये इसका स्ट्रक्चर है माल्टोज का। यहां पर ये है, फिर यहां चलोगे ये स्ट्रक्चर है माल्टोज का। तो बोलो किनके बीच में ये ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज होगा? यहां से आप नंबर दोगे बेटा इसको, यहां से आप नंबर दोगे तो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स कार्बन है। सिमिलरली वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स कार्बन है। ये माल्टोज का स्ट्रक्चर मैंने बनाया है माल्टोज। तो ये ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज ये किसके बीच में, सब लोगों को पता होगा, माल्टोज में जो ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है वो कार्बन वन और कार्बन फोर के बीच में बनता है। बिल्कुल अल्फा अल्फा भी उसको आप बोल सकते हो। थर्ड यहां पर लोग आंसर दे रहे हैं कार्बन वन और कार्बन फोर के बीच में, बिल्कुल करेक्ट दे रहे हो। ये माल्टोज मैंने बना दिया है फटाफट, क्लियर है। सी वन और सी फोर के बीच में होता है, ठीक है, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। चलो भाई नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या है, which one of the following give positive Fehling solution test. कौन है जो पॉजिटिव फेलिंग सॉल्यूशन टेस्ट देगा इनमें से, बोलिए भाई, ये तो आप कर सकते हो। कौन है जो पॉजिटिव फेलिंग टेस्ट देगा? पॉजिटिव फेलिंग टेस्ट का मतलब है अगर आप कार्बोहाइड्रेट में जाओगे तो रिड्यूसिंग शुगर आप उसको बोलोगे, जो भी रिड्यूसिंग शुगर होगी वो पॉजिटिव फेलिंग टेस्ट देगी। जो भी पॉजिटिव, जो भी रिड्यूसिंग शुगर है वो पॉजिटिव फेलिंग टेस्ट देगी। तो बोलो क्या इसके अंदर आंसर हो सकता है? बोलिए भाई क्या इसके अंदर आंसर हो सकता है? यहां पर सुक्रोज तो आंसर नहीं है क्योंकि ये नॉन रिड्यूसिंग शुगर है। सभी डाइसेकेराइड पॉजिटिव फेलिंग टेस्ट देते हैं एक्सेप्ट सुक्रोज, सुक्रोज को छोड़ दो। ग्लूकोज, कोई भी मोनोसेकेराइड उठा लो, वो एल्डोज हो या कीटोज हो, वो पॉजिटिव फेलिंग टेस्ट देती है और रिड्यूसिंग शुगर होती है। तो पहला नहीं देगा भाई, सेकंड देगा। और ये फैट और प्रोटीन आप ऐसे ही काट दोगे, फैट और प्रोटीन में कुछ होते ही नहीं, एल्डिहाइड कीटोन या एसिटल ग्रुप होते ही नहीं, हेमिएसिटल ग्रुप, तो वो कभी नहीं देंगे। आंसर यहाँ पर सीधा सीधा क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। सुक्रोज नॉन रिड्यूसिंग शुगर है तो फेलिंग टेस्ट ऐसे भी नहीं देगा। ग्लूकोज, ग्लूकोज यहां पर करेक्ट आंसर होगा।
ये लिखा ना which of the following की पॉजिटिव फेलिंग टेस्ट है, कौन सा है जो धनात्मक फेलिंग परीक्षण देगा, तो वो होगा glucose. Second answer is the correct answer. Okay, next question देखते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये रहा, the two form of D glycopyranose obtained from solution of D glucose are known as, क्या उनको आप बोलते हो? ये डी ग्लूकोज की अगर मैं स्ट्रक्चर बनाऊं तो ये डी ग्लूकोज की स्ट्रक्चर होगी, यहां OH होता है बेटा, यहां OH होता है, यहां H होता है, यहां OH, यहां एल्डिहाइड ग्रुप होता है, फिर चलोगे ये H O H H H और CH2OH। इसके साइक्लिक स्ट्रक्चर की बात कर रहा है, the two form of D glucopyranose, glucopyranose अगर वर्ड आ गया इसका मतलब है साइक्लिक स्ट्रक्चर, ग्लूकोपायरेनोज वर्ड आ गया इसका मतलब है साइक्लिक स्ट्रक्चर। इसके बेस पर सिक्स मेंबर साइक्लिक रिंग होती है। ये पायरेन जो होता है इस पायरेन के बेस पर उसको पायरेनोज बोलते हैं। तो इसकी दो स्ट्रक्चर बनती है, याद करो, एक स्ट्रक्चर ऐसी बनती है जिसमें OH ऊपर की साइड होता है, बाकी तो देखो OH यहां पर नीचे होगा, थर्ड पर OH ऊपर होगा, फोर्थ पे OH नीचे होगा और फिर CH2OH plus एक और स्ट्रक्चर यहां पर बनती है, ये इस तरह एक और स्ट्रक्चर बनेगी, OH नीचे कर दो, नीचे OH सेकंड पर, थर्ड पे OH ऊपर होता है, फोर्थ पे OH नीचे होता है और CH2OH। ये दो स्ट्रक्चर बनती है इस पायरेन के कारण। ये जो पायरेन मैं बना रहा हूं इस पायरेन के कारण इसको आप पायरेनोज बोलते हो। जब पायरेनोज और फ्यूरेनोज वर्ड आ जाए तो वो साइक्लिक स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करते हैं। ये जो फॉर्म है, ये जो फॉर्म इनको आप क्या बोलते हो? जब OH ऊपर हो तो बीटा बोलते हो, OH नीचे हो तो अल्फा बोलते हो। अल्फा और बीटा है तो ये क्या है एक दूसरे के? अल्फा और बीटा, अल्फा और बीटा को आप बोलते हो एनोमर। अल्फा और बीटा ये जो फॉर्म है इनको आप बोलते हो एनोमर। और इन एनोमर में क्या डिफरेंस होता है? ये जो एनोमर है इनके अंदर क्या अंतर होता है, क्या डिफरेंस होता है? एनोमर में ये जो कार्बन है, ये जो कार्बन है इस कार्बन को बोला जाता है हेमी एसिटल। ये जो कार्बन है इसको बोला जाता है हेमी एसिटल कार्बन। ये कार्बन हेमी एसिटल है, सॉरी यहां पर मैंने गलत लगा दिया, ये कार्बन हेमी एसिटल है, इनको हेमी एसिटल कार्बन बोला जाता है। और देखो अभी ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज की बात चल रही थी तो उसको मैंने एसिटल बोला था, तो पहले हेमी हेमी एसिटल बन जाता है, फिर ओ एक और बॉन्ड बनता है, उसको एसिटल बोल देते हैं। तो ये क्या है, एनोमर है। और एनोमर में अगर पूछ ले कि क्या डिफरेंस होता है तो हेमी एसिटल कार्बन पर कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट होता है अल्फा बीटा में, बाकी सब जगह कॉन्फ़िगरेशन सेम होता है। तो देखिए इसके अंदर आंसर हो जाएगा एनोमर। क्या आंसर हो जाएगा यहां पर? एनोमर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा।
चलिए भाई ये रहा next question, anomer of glucose are differ in the stereochemistry at which carbon. अभी के अभी थोड़ी देर पहले ही भाई, इसके पहले वाले क्वेश्चन में मैंने स्ट्रक्चर बनाया है, तो बोलो इसके अंदर anomer of glucose alpha and beta form, ठीक है ना, अल्फा फॉर्म है, दूसरा तो बीटा होगा, गलती से अल्फा लिख दिया, वो beta form are differ in the stereochemistry at which carbon. बोलो भाई जल्दी से आंसर दो फटाफट, अभी पीछे ही मैंने इसको एक्सप्लेन किया है। एनोमर में किस कार्बन पर कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट होगा, किस कार्बन पे कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट होगा, ये बनाया मैंने, पीछे में चल रहा हूं, ये मैंने स्ट्रक्चर बनाया। यहां पर ये फर्स्ट कार्बन है बेटा, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। सिमिलरली ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव और ये सिक्स। चलो भाई आंसर दो, कौन से कार्बन पे कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट है? हाँ जल्दी दो, जल्दी दो भाई फटाफट। हाँ वन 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 है, डी नहीं आएगा बेटा, फर्स्ट है। फर्स्ट कार्बन जो हेमी एसिल कार्बन होता है उस पर कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट होता है। फर्स्ट कार्बन हेमी एसिल कार्बन है, वहां कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट होता है। बीटा में OH ऊपर होता है, अल्फा में OH नीचे होता है। फर्स्ट यहां पर आंसर हो जाएगा कार्बन फर्स्ट पे, ठीक है। और स्ट्रक्चर मैंने इसके जस्ट पहले वाले क्वेश्चन में आपको बना के दिया है। बिल्कुल भाई फर्स्ट आंसर है, बिल्कुल first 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 is the correct answer. Next question देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा। The above process in which alpha and beta form remain in equilibrium with acyclic form और and a change in optical rotation is observed which is called as. उपयुक्त प्रक्रिया जिसमें अल्फा और बीटा रूप अचक्रीय रूप के साथ साम्य अवस्था में रहते हैं और प्रकाशीय घूर्णन में परिवर्तन देखा जाता है, इसे कहते हैं। ये जो घटना है इसको क्या बोल लेते हैं? आपने बोल देखा होगा ये जो फॉर्म है ये यहाँ पर अल्फा है, ये जो फॉर्म है ये अल्फा है। इसका अगर मैं साइक्लिक फॉर्म बनाऊं तो ये साइक्लिक है। जब OH राइट हैंड साइड हो तो आप उसको नीचे लिखते हो, जब OH राइट हैंड साइड हो तो आप उसको नीचे लिखते हो और लेफ्ट हैंड साइड हो तो आप उसको ऊपर लिखते हो। ये मैंने अल्फा ग्लूकोज बनाया और इधर ये बीटा ग्लूकोज है। चलिए भाई बीटा ग्लूकोज मैंने ये बनाया, यहाँ पर OH है, H है, यहाँ पर OH है, यहाँ पर OH ऊपर होगा, यहाँ OH है और ये CH2OH है, ये बीटा फॉर्म है। जब आपने देखा होगा कि जब अल्फा ग्लूकोज को आप वाटर में डिसॉल्व करो या बीटा ग्लूकोज को वाटर में डिसॉल्व करो या किसी सॉल्वेंट में डिसॉल्व करो तो उसका रोटेशन चेंज हो जाता है, उसका जो विशेष घूर्णन है, स्पेसिफिक रोटेशन है, वो चेंज हो जाता है। जैसे इसका 12 से यहाँ पर ओपन चेन में आएगा तो 52.5 डिग्री हो जाता है। सिमिलरली उसका भी चेंज हो जाता है। ये घटना क्या कहलाती है? म्यूटा रोटेशन। बिल्कुल भाई कई सारे लोगों ने आंसर दिया है, ये म्यूटा रोटेशन होती है। अल्फा ग्लूकोज को आप सॉल्वेंट में डिसॉल्व करो या बीटा ग्लूकोज को सॉल्वेंट में डिसॉल्व करो तो वो ओपन फॉर्म में आ जाते हैं और इक्विलिब्रियम में प्रेजेंट होते हैं, इक्विलिब्रियम में प्रेजेंट होते हैं और रोटेशन एंगल चेंज हो जाता है। देखो 112 से इसका 52.5 नहीं लिखा है, मैं बता रहा हूं, इसका 19 से 52.5 हो जाता है। तो ये जो रोटेशन में चेंज होता है, विशेष घूर्णन में चेंज होता है, स्पेसिफिक रोटेशन में जो चेंज होता है उसको बोला जाता है म्यूटा घूर्णन, म्यूटा रोटेशन बोला जाता है। First is the correct answer. Okay, First is the correct answer भाई, सही है सुधीर, समीक्षा, अविनेश, बिल्कुल सही भाई। आंसर जो है वो आ जाएगा इसका म्यूटा रोटेशन, फर्स्ट आंसर यहाँ पे बेटा इसका मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, अगला चलते हैं, ये रहा। चलो भाई इसमें देखें क्या करेक्ट आंसर आएगा। The true false statement about the following compound, this carbohydrate, ये जो कंपाउंड है इसके अंदर आपको सही स्टेटमेंट निकालना है। चलो देखते हैं। This carbohydrate polymer is compose of beta D glucose, ये कार्बोहाइड्रेट बहुलक बीटा डी ग्लूकोज का है। तो अगर मैं इसकी यूनिट बना दूं, यहां से आप पकड़ लो इसको, अगर इतना इतना आप इसको कंसिडर करोगे तो यहां पर OH ऊपर की साइड है। अगर आप इसमें ये स्ट्रक्चर बना के देखोगे इसको तो देखना बेटा, इसमें OH ऊपर की साइड है, H नीचे है, फिर देखो OH नीचे है, फिर नेक्स्ट लोगे बेटा OH ऊपर है, फिर नेक्स्ट लोगे यहाँ पर OH है, H है और ये CH2OH है। क्लियर है? अब देखो इसके अंदर ये जो OH है ये कहां पर ऊपर की साइड है, मैंने यहां से इसको चूज किया है तो ये बीटा है, ये क्या है, बीटा है। और बीटा से अगर बनता है तो सही दे रखा ना, this carbohydrate polymer is compose by beta D glucose, पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, बीटा डी ग्लूकोज से ये बना हुआ है, फर्स्ट स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट आ रहा है। ओके, दूसरा देखते हैं, it has alpha one four glycosidic linkage, नहीं यहां पर ये गलत है, यहां पर वन फोर बीटा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है, ठीक है, अल्फा नहीं है, कौन सा है, बीटा है बेटा। सेकंड आंसर दे रहे हैं कई सारे लोग, ए भी दे रहे हैं इसके अंदर, ए का मतलब है तीनों सही है, लेकिन भाई दूसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है बेटा, दूसरा जो स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। क्या इनकरेक्ट है इसके अंदर देखिए, क्या इनकरेक्ट है, ये जो है it has alpha, alpha नहीं होना चाहिए, ये जो है वो बीटा होना चाहिए बेटा, अल्फा नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए, बीटा होना चाहिए। तो ये दूसरा वाला जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। It is non reducing carbohydrate, ये अनअपचायक कार्बोहाइड्रेट है, बिल्कुल सही है। ये पॉलीसेकेराइड टाइप है, पॉलीसेकेराइड टाइप है, ये पॉलीसेकेराइड टाइप है और पॉलीसेकेराइड नॉन रिड्यूसिंग शुगर होते हैं, ये सही है। तो यहां जो आंसर है वो टी एफ टी होना चाहिए। ढूंढिए भाई टी एफ टी कौन सा है, सेकंड आंसर आएगा बेटा, सेकंड आंसर आएगा। फिर से चेक कर ले, सेकंड आंसर नहीं दे रहे हो या तो फर्स्ट दे रहे हो या थर्ड दे रहे हो, पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, बीटा है भैया, बीटा ग्लूकोज का बना हुआ है तो पहला स्टेटमेंट सही है।
ठीक है। और इसके अंदर सी वन सी टू नहीं है भाई। कोई बोल रहा है कि भाई नीतू बोल रही है कि सी वन सी टू पर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज नहीं है, बेटा सी वन सी फोर ही है, सी वन सी फोर ही है, लेकिन बीटा है। यहां से नंबर दो इसको, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। सिमिलरली बेटा ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स, तो वन फोर ही है, लेकिन कौन सा बॉन्ड है? बीटा बॉन्ड है। वन फोर ही है लेकिन बीटा है, ठीक है, वन फोर है लेकिन बीटा है इसके अंदर। और ये पॉलीसेकेराइड टाइप बन गया। और पॉलीसेकेराइड कोई भी उठा के देख लो, all polysaccharide are non reducing sugar. कोई भी पॉलीसेकेराइड देख लो आप, नॉन रिड्यूसिंग शुगर होगा। ये सेल्यूलोज है बिल्कुल भाई, बीटा ग्लूकोज का पॉलीमर है और ये सेल्यूलोज है, बिल्कुल सही है भाई। नीरज बोल रहा है कि सर सेल्यूलोज है, बिल्कुल सही है, बीटा ग्लूकोज का पॉलीमर है और ये सेल्यूलोज है इसके अंदर। ओके ठीक है, करेक्ट है यहाँ पर। चलो तो आंसर इसका क्या हो जाएगा बेटा, सेकंड आंसर हो जाएगा टी एफ टी, यहाँ पर आंसर आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा। Optical rotation of some compounds along with their structures are given below. Which of the them have D configuration? कुछ यौगिकों के प्रकाशिक गुणों को उनकी संरचनाओं के सापेक्ष नीचे दर्शाया गया है। निम्न में से कौन सा यौगिक डी विन्यास रखता है? बहुत इजी क्वेश्चन है बेटा। नीचे से सेकंड कार्बन आप देखते हो, नीचे से सेकंड कार्बन पर अगर OH राइट हैंड साइड हो तो उसको D बोलोगे, और अगर लेफ्ट हैंड साइड हो तो उसको आप L बोलोगे। क्या बोल रहा हूं, नीचे से देखते हैं हम, नीचे जो जो सेकंड कार्बन है, अगर उस सेकंड कार्बन का OH या NH2 right hand side है तो उसको D बोलोगे, और सेकंड कार्बन का OH या NH2 left hand side है तो उसको L बोलोगे। तो यहां पर देखिए ये हो गया डी ग्लिसरल्डिहाइड हो गया, ये डी हो गया, राइट हैंड साइड है इसलिए डी, ये दूसरा carbon right hand side OH हो गया तो डी, और ये भी डी हो गया, डी हो गया। देखते भाई फटाफट, कई सारे लोग आंसर दे रहे हैं फटाफट, फर्स्ट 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 आ रहा है, इजी कॉन्सेप्ट है। डी ग्लिसरल्डिहाइड के रिस्पेक्ट में हम डी और एल कॉन्फ़िगरेशन देते हैं, कैपिटल डी और कैपिटल एल। दूसरे कार्बन पर अगर OH राइट हैंड साइड हो तो डी, और राइट हैंड साइड की जगह अगर OH group left hand side आए तो उसको हम बोलते हैं एल। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा फर्स्ट। ये सब के सब डी कॉन्फ़िगरेशन रख रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है भाई first, A is the correct answer. ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये रहा। What is the relation between the two the the following compounds? नीचे दिए गए यौगिकों के मध्य क्या संबंध है? एक दे रखा है डी इरिथ्रोज, डी तो आप समझ गए OH राइट हैंड साइड है, और इस इरिथ्रो का मतलब होता है same group same side, same group same side. और ये है एल इरिथ्रोज, एल का मतलब आप समझ गए सेकंड पर OH इधर है, और इरिथ्रोज का मतलब है सेम ग्रुप सेम साइड। अगर समान समूह सेम ग्रुप सेम साइड हो तो उसको इरिथ्रो हम बोलते हैं, इरिथ्रो हम बोलते हैं। तो वो डी इरिथ्रोज है और ये एल इरिथ्रोज है, ये एक दूसरे के क्या है बोलो, फटाफट बोल सकते हो।
कन्फर्मेशनल आइसोमर, तो भाई कन्फर्मेशनल आइसोमर तो स्वरूपण समावयता होता है, वो तो अलग ही है। ये ऑप्टिकल में या तो दर्पण प्रतिबिंब होंगे, मिरर इमेज होंगे या नॉन मिरर इमेज होंगे। तो आप यहाँ से देखो सीधे सीधे, ये तो ऐसा कैसा है, ये जो है ये इसकी मिरर इमेज बन गई है। अगर आप देखोगे तो ये इसकी क्या बन रही है बेटा, ये इसकी मिरर इमेज बनी हुई है। और जो मिरर इमेज है उसको आप बोलते हो इनेंशियोमर। जो मिरर इमेज बनती है उसको आप बोलते हो इनेंशियोमर, दर्पण प्रतिबिंब समावयवी, प्रतिबिंब समावयवी आप उनको बोलते हो। हिंदी में अगर चलोगे तो प्रतिबिंब बोलोगे आप उसको, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब समावयवी बोलोगे। बोलो आंसर भाई, थर्ड आंसर आ जाएगा इनेंशियोमर। सीधा सीधा दिख रहा है ना, यहां से OH इधर आ गया, OH इधर आ गया, तो क्या है, दर्पण प्रतिबिंब है, इनेंशियोमर ये हो जाएगा। थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, थर्ड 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 बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, दर्पण प्रतिबिंब है, इनेंशियोमर है। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन देखिए, a substances form zwitter ion, it should have functional group. Zwitter ion बनाने के लिए क्या फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए? तो ज्विटर आयन बनाने के लिए कार्बोक्सिलिक ग्रुप होना चाहिए, एक एसिड होना चाहिए और एक बेस होना चाहिए। तो एसिड में या तो COH होना चाहिए या SO3H होना चाहिए और बेस के लिए NH2 होना चाहिए, तब ज्विटर आयन बन जाएगा। आपको पता है amino acid zwitter ion form में होते हैं क्योंकि वहां पर एक NH2 होता है और एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है। चलिए भाई आंसर दीजिए, COH या SO3H हो, स्ट्रॉन्ग एसिड होना चाहिए। एक और बात बता दूं, ये जो एसिड है ये स्ट्रॉन्ग एसिड होना चाहिए, ये जो एसिड है ये स्ट्रॉन्ग एसिड होना चाहिए। कुछ लोग फर्स्ट आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही दे रहे हो, लेकिन बेटा SO3H को नहीं भूलना है। SO3H आने पर भी ज्विटर आयन बन जाता है। SO3H अगर कहीं आ गया तो भी ज्विटर आयन बन जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। NH2COH तो सबको पता है कि अमीनो एसिड में होता है और amino acid zwitter ion form में होता है, लेकिन SO3H आ जाए तब भी ज्विटर आयन का फॉर्मेशन होता है। ओके, तो आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए, बोथ फर्स्ट और सेकंड होना चाहिए। ज्विटर आयन के लिए दोनों चीजें होती है। थर्ड आंसर यहाँ पर इसका करेक्ट होगा। ओके, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा next question, which of the following is correct about H bonding in nucleotide. Nucleotide में एच बॉन्ड के, एच बंध के विषय में कौन सा सही है? भाई ये तो बिल्कुल ही प्योर बायोमोलिक्यूल आ गया है जो आपकी डीएनए के ऊपर है, और ये तो आप बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ते हो। ठीक है, तो यहाँ पर देखें आंसर देखते हैं क्या है इसमें।
चलिए दीजिए इसके अंदर बायोलॉजी क्वेश्चन है, बिल्कुल करेक्ट है भाई, बायोलॉजी का क्वेश्चन है। देखते हैं भाई कितने लोग और फटाफट आंसर देते हैं। सबको पता होगा ये तो भाई कहाँ पर एज बॉन्डिंग बनती है। डीएनए तो आप काफी डिटेल में, बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ते हो। बायो का क्वेश्चन आ गया, केमिस्ट्री में बायो का क्वेश्चन है भाई, बायो में भी केमिस्ट्री के आते हैं तो केमिस्ट्री में बायो का आ गया। फर्स्ट आंसर दे रहे सब, फर्स्ट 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 फर्स्ट। भाई थर्ड आंसर किसी ने गलत टाइप कर दिया होगा मुझे लगता है, आंसर फर्स्ट होगा। ए और टी के बीच में होता है, ए टी के बीच में होता है और जी सी के बीच में होता है। एज बॉन्डिंग ए टी और जी सी के बीच में होती है। ए और टी में दो बॉन्ड होते हैं और जी सी में तीन बॉन्ड होते हैं। नंबर ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड भी पता होगा आपको। ए और टी में दो होते हैं और जी और सी में तीन बॉन्ड होते हैं। फर्स्ट हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है भाई। अगला क्वेश्चन ये रहा, test of the presence of amino acid is done by, amino अम्ल की उपस्थिति का परीक्षण किससे किया जाता है बोलिए। वो हो गया भाई, यहां पर बताइए आंसर। अमीनो एसिड की प्रेजेंस का आप टेस्ट लगाते हो, किससे टेस्ट लगाते हो? अमीनो एसिड, ठीक है ना। अमीनो एसिड का जो टेस्ट है वो नीन हाइड्रीन टेस्ट से आप लगाते हो, नीन हाइड्रीन रिएजेंट होता है। देखो दिया ऑप्शन इसमें नीन हाइड्रीन कौन सा है ढूंढो। टॉलेन, शीप और बेंडिक ये तो सब कार्बोहाइड्रेट वाले में आते हैं। नीन हाइड्रीन से आप, नीन हाइड्रीन टेस्ट से आप अमीनो एसिड की प्रेजेंस का पता करते हो, उसको नीन हाइड्रीन रिएजेंट भी आप बोलते हो। फोर्थ यहाँ पर हो जाएगा। बेंडिक हो गया, टॉलेन हो गया, फैलिंग हो गया, इन सबसे तो आप कार्बोहाइड्रेट की प्रेजेंस का पता करते हो। ओके, कार्बोहाइड्रेट के लिए ये यूज करते हो आप, ठीक है ना। कार्बोहाइड्रेट में भी स्पेशली एल्डोज, कार्बोहाइड्रेट में भी इनका उपयोग स्पेशली किसके लिए केस में करते हो, वही कि रिड्यूसिंग या नॉन रिड्यूसिंग शुगर में आप करते हो। इनका टेस्ट कब करते हो आप? नॉन और रिड्यूसिंग, नॉन रिड्यूसिंग और रिड्यूसिंग शुगर के आइडेंटिफिकेशन में आप इनका टेस्ट करते हो, और नीन हाइड्रिन से आप अमीनो एसिड का करते हो। चलिए अगला क्वेश्चन है फाइव कुछ लिखा है भाई, देख लेंगे। ये देखो, the given amino acid is kept in strong acidic medium, how many equivalent of base are required to produce the zwitter ion the above amino acid. ये दीजिए भाई, इसको ज्विटर आयन में कन्वर्ट करने के लिए आपको कितने बेस के इक्विवेलेंट की जरूरत पड़ेगी। तो पहले देखिए कि इसको क्या करा इन्होंने, बनाया कैसे। ये ऐसा बोल रहा है कि एसिडिक मीडियम में इसको रखा, तो जब इसको आपने एसिडिक मीडियम में रखा था तो उसके पहले ये ऐसा था। एसिडिक मीडियम में जब आप रख रहे थे तो ये पहले ऐसा था, जब आपने रखा था इसको तो इनिशियली ये ऐसा था, इनिशियली ये ऐसा था ही, इनिशियली ये ऐसा होगा।
इनिशियली ये ऐसा होगा, या आप ज्यूटर आयन फॉर्म में है तो यहां पर देखो कितने भाई, चार आंसर दे रहे सब लोग, चार आंसर दे रहे हैं। तो यहां पर इसका फॉर्मेशन, इसको फॉर्म करने के लिए कितने लगे होंगे आपको, चार H प्लस लगे होंगे। और आप रिवर्स जब इधर जाओगे, जब रिवर्स इधर जाओगे तो जो OH माइनस है वो कितने लगेंगे आपको, चार लगेंगे। हाँ, इसमें ज्यूटर आयन बना दूं मैं तो ये ज्यूटर आयन ऐसा होगा, यहाँ पर NH2 C double bond NH, यहाँ पर NH होगा बेटा, CH2 whole thrice, यहाँ पर हो जाएगा NH3 plus और ये हो जाएगा COO minus. ये है ज्यूटर आयन। तो ये ज्यूटर आयन है, या तो इसको ऐसे लिखो या वैसे लिखो। और चार H प्लस लगे थे यहां पर, इसको देखो आप सीधे यहां से भी समझ सकते थे, इसको कन्वर्ट करने के लिए, इसको इसमें कन्वर्ट करने के लिए चार H प्लस लगे थे, तो इसको वापस इसमें कन्वर्ट करने के लिए आपको चार OH माइनस लगेंगे। सीधा सा बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, चार मॉलिक्यूल लग जाएंगे इसके अंदर। ये ज्यूटर आयन बना हुआ था तो जब उसको उसमें कन्वर्ट किया तो चार H प्लस लगे, चार H प्लस लगे तो भाई चार OH माइनस लगेंगे वापस इनिशियल लाने में उसको। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा, the presence और absence of hydroxy group on which carbon atom of sugar difference differentiate RNA and DNA. DNA और आरएनए में एक में राइबोज है, एक में राइबोज है और एक में डीऑक्सीराइबोज है। एक राइबोज है और एक डीऑक्सीराइबोज है। भाई एक राइबोज है और एक डीऑक्सीराइबोज है, तो बोलो कहां पर होता है ये, कहां पर ये होता है डिफरेंस? बोले भाई ये राइबोज हो गया, कौन सा OH ग्रुप एब्सेंट होता है भाई, आंसर दो जल्दी से, कहां पर OH ग्रुप एब्सेंट होता है इनमें, आंसर देना। ठीक है ना, ये हो गया इसको वन कार्बन, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव है। चलो तो राइबोज से जब डीऑक्सीराइबोज बनाते हैं, ये भी आपके बायोमोलिक्यूल, आप अगर बायो वाली आरएनए डीएनए लगाओगे तो हंड्रेड परसेंट आंसर दे दोगे। भाई केमिस्ट्री में तो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन अमीनो एसिड थोड़ा सा डिफरेंट बायोमोलिक्यूल होता है, बाकी जो पीछे वाले विटामिन है, एंजाइम है, स्टेरॉइड है या फिर डीएनए आरएनए न्यूक्लिक एसिड आप लोगे तो पूरा आप बायो में बहुत ज़्यादा डिटेल में उसका पोस्टमार्टम करते हो। तो यहाँ पर आपको पता होगा कि डीऑक्सीराइबोज में कहाँ पर होता है, सेकेंड पर, सेकेंड कार्बन OH एब्सेंट होता है, सेकेंड कार्बन OH एब्सेंट होता है इस वाले केस में। तो जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन अमीनो एसिड में थोड़ी सी केमिस्ट्री डिफरेंट चलती है, बाकी nucleic acid, vitamin, amino acid, sorry vitamin हो गया, एंजाइम हो गया, स्टेरॉइड हो गया, वो सब आप जो बायो में बायोमोलिक्यूल पढ़ते हो उससे बहुत ईजिली क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। चलें अगले क्वेश्चन की ओर, ईजी था ये तो। चलो नेक्स्ट चलते हैं। ये रहा, which of the following is the correct statement, निम्न में से कौन सा कथन सही है? बोलिए भाई कौन सा कथन सही है इसके अंदर, बोलिए।
कौन सा कथन यहां पर सही है बोलिए। Starch is a polymer of D glucose, correct है। स्टार्च अल्फा डी ग्लूकोज का पॉलीमर है, अगर मैं और ऐड कर दूं इसके अंदर डी ग्लूकोज तो सबको याद होता है, अल्फा डी ग्लूकोज का पॉलीमर होता है स्टार्च, और उसमें दो यूनिट होती है, एक अमाइलोज होती है, एक अमाइलोपेक्टिन होती है। अमाइलोज और अमाइलोपेक्टिन दो यूनिट से वो बनता है, तो पहला करेक्ट है। Amylose is component of cellulose गलत है। अमाइलोज किसमें होता है? स्टार्च में होता है। Amylose is component of cellulose गलत है, ये स्टार्च में होता है। ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट देख लेते हैं। Protein are compose of only one type of amino acid, नहीं भाई, अमीनो एसिड में क्या प्रोटीन में एक ही अमीनो एसिड होता है? नहीं, प्रोटीन अगर आप देखोगे तो टोटल 20 टाइप की अमीनो एसिड होती है, उनसे अलग अलग प्रोटीन का फॉर्मेशन बना होता है, ठीक है ना, प्रोटीन उससे बनी होती है, तो ये गलत हो गया है। In cyclic structure of fructose there are 4 carbon and 1 oxygen atom. Fructose की चक्रीय संरचना में 4 कार्बन एवं एक ऑक्सीजन परमाणु होता है, ठीक है ना। एक बेसिक की अगर बात करोगे तो मतलब उसकी साइक्लिक इतना तो अगर आप बनाओगे उसके अंदर इतने तक तो ठीक है, इतने तक तो चलेगा, यहां तक तो ये है, लेकिन यहां पे देखो यहां OH है, यहां CH2OH है, फिर यहां पर OH H आ जाएगा, ये कार्बन 1 ये कार्बन 2, इसकी बात कर रहा हूं मैं। 3 का जो OH है वो ऊपर आता है बेटा, 3 का OH ऊपर आता है, 4 का OH नीचे आता है, फोर्थ का जो OH है वो यहाँ आता है, और ठीक है OH है यहाँ पर देखिए। और फिर यहाँ पर अगर चलोगे तो यहाँ पे तो आप किधर भी कर सकते हो इसको, यहाँ तो आप उसको किधर भी कर सकते हो, ठीक है। अब इसके अंदर और भी तो है, इसके अंदर 4 कार्बन नहीं है टोटल बोलोगे तो इसके अंदर 6 कार्बन होते हैं, 4 कार्बन नहीं। हाँ रिंग रिंग की बात करोगे तो ठीक है, 4 रिंग के अंदर हो, लेकिन उसने ऐसा कुछ दे तो नहीं रखा है कि रिंग वाली कार्बन बात है, इसमें 6 कार्बन होते हैं इसके अंदर। और ऑक्सीजन की बात करोगे तो कितने ऑक्सीजन है यहाँ पर, एक ऑक्सीजन नहीं, कितने ऑक्सीजन है, एक ये हो गया, 1 2 3 4 5 6, ऑक्सीजन भी 6 हो गए, तो यहाँ पर इसको आप करेक्ट मान सकते हो भाई। फर्स्ट वाला तो 100% करेक्ट है। साइक्लिक में अगर चलोगे तो भाई सही चल रहा है। अगर यहां पर इसकी बात करोगे, केवल रिंग रिंग की बात करोगे, मैं बोल रहा हूं केवल वलय की बात करते हो, केवल रिंग की बात करते हो, केवल रिंग तो सही है, रिंग की बात करते हो तो सही है, लेकिन भाई बेस्ट अगर निकालोगे तो पहला तो 100% सही है। पहले और चौथे में यहां पर जरूर आप थोड़े से कर सकते हो इसके अंदर, ठीक है ना। पहला भी चौथे में अगर रिंग की बात करता हो, केवल रिंग रिंग की बात करता है तो अब सही है वो, लेकिन यहां पर रिंग देखना हो, ठीक है ना, इसने ऐसा थोड़ी बोला in cyclic structure of fructose there are 4 carbon and 1 oxygen atom, तो कहां पर है इन रिंग, अगर ये बोलता ये अगर इन रिंग लिख देता तो सही मान लेते अपन उसको, लेकिन इन रिंग तो उसने लिखा ही नहीं है। फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है यहां पर, क्लियर है, फर्स्ट यहां पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए भाई यहां पर देखो ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। For glutamic acid value of pK1, pK2, pK3 are 2, 4.65, 9.98 respectively. At which pH glutamic acid will not be obtained during electrophoresis at any one of the electrode? क्या है ये क्वेश्चन? ये आपसे यहां पर पूछ रहा है इसका आइसो इलेक्ट्रॉनिक, आइसो इलेक्ट्रॉनिक पीएच पूछ रहा है, आइसो इलेक्ट्रॉनिक पीएच पूछ रहा है। आप भाई आपने ऐसा सुना होगा कि एसिडिक मीडियम में इलेक्ट्रोफोरेसिस में केटायन होने के कारण अमीनो एसिड एनोड कैथोड की ओर जाते हैं और बेसिक मीडियम में एनोड की ओर जाते हैं, लेकिन ऐसा एक ऐसा एक पीएच बनता है जिसमें इलेक्ट्रोफोरेसिस में वो किधर भी नहीं जाते हैं। फिर से थोड़ा और एक्सप्लेन कर रहा हूँ, देखो इलेक्ट्रोफोरेसिस की बात करें, ये है इलेक्ट्रोफोरेसिस, यहाँ पर ये टर्मिनल एंड पर इलेक्ट्रोड लगे हुए हैं, ठीक है, और यहाँ पर अगर बात करें अपन तो यहाँ पर भरा हुआ है अमीनो एसिड, अमीनो एसिड, यहाँ पर है अमीनो एसिड, ठीक है ना, और ये लगे हुए हैं यहाँ पर इलेक्ट्रोड, ये इलेक्ट्रोड है और एक इलेक्ट्रोड यहाँ पर ये है, ठीक है। इन जनरल अगर आप बात करोगे एसिडिक मीडियम में केटायन फॉर्मेशन हो जाता है, इसलिए ये कैथोड की ओर जाता है और एसिड बेसिक मीडियम में एनोड की ओर जाता है। लेकिन एक ऐसा पीएच भी आता है जिधर ये इलेक्ट्रोफोरेसिस में किधर भी मूवमेंट नहीं करता है, तो अगर यहाँ पर आप निकालोगे तो ये एवरेज होता है। एसिडिक वाले केस में पी के वन और पी के टू का ये एवरेज होता है, पी के ए टू का ये एवरेज होता है। जब एसिडिक हो, एसिडिक अमीनो एसिड हो तब ये इसका एवरेज होता है। तो देखो पहला दे रखा है दो और दूसरा दे रखा है चार पॉइंट छः पाँच, इसको दो से डिवाइड आप कर दोगे तो देखो कितना है, ऊपर जोड़ोगे तो छः पॉइंट छः पाँच है, दो से काटोगे तो तीन पॉइंट तीन दो पाँच ये आ जाएगा। चलो तो आंसर हो जाएगा इसके अंदर ये तीन पॉइंट तीन दो पाँच। ये बोलो बात समझ में आ रही है नहीं? यहाँ पर मैं एक और बात आपको बता दूं, गलती अगर हो तो गलत मत करना। अगर एसिडिक अमीनो एसिड है तो उसका जो आइसोइलेक्ट्रिक पीएच है वो सात से कम होगा, और अगर बेसिक है तो सात से ज़्यादा होगा। बेसिक में दो बड़ी वैल्यू का एवरेज निकालना है और एसिडिक में दो छोटी वैल्यू का एवरेज निकालना है। क्या बोल रहा हूं मैं आपको समझिए, यहाँ पर एसिडिक में दो छोटी वैल्यू का एवरेज निकालना है और जब बेसिक अमीनो एसिड दे दे, जैसे आइजिनिन दे दे, लाइसिन दे दे, तो दो बड़ी वैल्यू का एवरेज निकालना है। और अगर न्यूट्रल अमीनो एसिड है तो फिर आपको दो ही वैल्यू मिलेगी, उसका आप एवरेज निकालोगे। समझ में आ रहा है? मतलब एक छोटा सा पॉइंट मैं बोल रहा हूं, जब एसिडिक अमीनो एसिड आ जाए तो दो छोटे पीकेए का एवरेज निकाल लेना, जब बेसिक आ जाए तो दो बड़े का एवरेज निकाल लेना, और जब न्यूट्रल दे दे तो दो ही वैल्यू मिलेगी, उसका एवरेज निकाल लेना।
चलो भाई समझ में नहीं आया तो सीधे समझो आप। सबसे पहले यहाँ पर ये समझिए इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है। इलेक्ट्रोफोरेसिस में ये होता है कि आप समझते हैं ना, सरफेस केमिस्ट्री में आप पढ़ते हो इलेक्ट्रोफोरेसिस, आप कोलाइडल सॉल्यूशन लोगे तो वो एनोड या कैथोड की ओर मूवमेंट करता है। सिमिलरली आपने अगर यहाँ पर कोई अमीनो एसिड लिया और उसका इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाया तो वो एनोड या कैथोड की ओर जाता है। लेकिन एक पीएच ऐसा भी जाता है जहां पर इलेक्ट्रोफोरेसिस वाली प्रोसेस नहीं होती है, अमीनो एसिड ना तो एनोड पे जाता है ना ही वो कैथोड पे जाता है। अब उस पीएच को निकालने के लिए मेथड है, अगर आपके पास न्यूट्रल दे दे तो दो वैल्यू जो पीके ए वन और पीके टू दे दे उसका एवरेज हो जाएगा न्यूट्रल वाले केस में। एसिडिक वैल्यू, एसिडिक में मैं बोल रहा हूं कि दो छोटी वैल्यू का एवरेज निकाल लेना और बेसिक में दो बड़ी वैल्यू का एवरेज निकाल लेना, समझ में आ जाएगा बेटा, ठीक है। चलिए और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके अंदर। अगला क्वेश्चन ये देखिए, penta acetate of glucose form oxime on treatment with NH2OH। Glucose का पेंटा एसिड के साथ ऑक्सिम बनाता है, बोलो सही या गलत है? एनसीईआरटी में दे रखा है गलत है, एनसीईआरटी की लाइन ही है, एनसीईआरटी में लिख रखा है, ठीक है ना, एनसीईआरटी में लिख रखा है ये कि ग्लूकोज की साइक्लिक स्ट्रक्चर के लिए दो चार स्टेटमेंट दो, उसके फेवर में दो चार स्टेटमेंट लिखो। तो हम बोलते हैं कि ग्लूकोज का जो पेंटा एसिटेट होता है वो NH2OH के साथ ऑक्सिम नहीं बनाता है। ग्लूकोज का पेंटा एसिटेट NH2OH के साथ ऑक्सिम नहीं बनाता है, ये उसकी चक्रीय संरचना के लिए फेवर करता है, साइक्लिक स्ट्रक्चर को फेवर करता है। तो पहला गलत हो गया, और पहला गलत हो गया तो आंसर हम चार दे देते हैं, पहला गलत हो गया तो हम आंसर चार दे देते हैं। अब फोर्थ क्या, ये क्या, glucose on reaction with acetic anhydride form में पेंटाएसिटेट अंडर सुटेबल कंडीशन, बिल्कुल सही है। स्पेसिफिक सुगम परिस्थिति होती, सुगम स्थिति में ग्लूकोज एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ क्रिया करके पेंटाएसिटेट बनाता है। पहला गलत है और दूसरा यहां पर सही है। चलो अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा, नायलॉन धा, नायलॉन धागे बने होते हैं, नायलॉन धागे किसके बने होते हैं? जैसे मैं नायलॉन सिक्स ले लूं, नायलॉन सिक्स ले लूं मैं बेटा, तो नायलॉन सिक्स इसका पॉलीमर होता है, इसका मतलब किसका, कैप्रोलेक्टम का पॉलीमर होता है ये, कैप्रोलेक्टम, इस कैप्रोलेक्टम का पॉलीमर ये होता है। तो यहां से आप समझ जाओ ये क्या है, अमाइड है, अमाइड है। तो जो नायलॉन होते हैं वो क्या होते हैं, आंसर तो जल्दी से, नायलॉन क्या होंगे? मैंने नायलॉन सिक्स का एक एग्जांपल ले लिया, अमाइड है तो ये इसी का, इसी का पॉलीमर होता है, ये पॉलीअमाइड होता है। नायलॉन सिक्स ले लो या नायलॉन सिक्स सिक्स ले लो, ये जितने भी होते हैं ये सब पॉलीअमाइड होते हैं, पॉलीविनाइल, पॉलीएस्टर, पॉलीअमाइड होते हैं, पॉलीअमाइड ये होते हैं। थर्ड आंसर यहां पर बिल्कुल करेक्ट आ मिलेगा।
पॉलीअमाइड होते हैं ये। जैसे मैंने नाइलॉन सिक्स ले लिया, कैप्रोलेक्टम अमाइड होता है उसके अंदर, तो पॉलीअमाइड बाद में बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा, which of the following is a polyamide. अरे भाई पीछे पूछ रखा था कि नाइलॉन क्या है, उसी का वही क्वेश्चन रिपीट कर दिया, नया कुछ नहीं मिला, वही पीछे वाला क्वेश्चन ही है, रिपीट कर दिया, घुमा के दे दिया। पीछे में पूछा कि नाइलॉन क्या है, तो हमने बोला पॉलीअमाइड है, और अब इसने पूछ लिया कि पॉलीअमाइड क्या है, तो पॉलीअमाइड नाइलॉन होता है। नाइलॉन सिक्स सिक्स है, किससे बना होता है? नाइलॉन सिक्स में एक होता है हेक्सामिथाइलिन डाइअमाइन, हेक्सामिथाइलिन डाइअमाइन होता है, और साथ में होता है एडिपिक एसिड, साथ में इसमें होता है एडिपिक एसिड। नाइलॉन सिक्स सिक्स में एक होता है हेक्सामिथाइलिन डायमाइन और एक होता है एडिपिक एसिड, इन दोनों का पॉलीमर होता है ये C H two whole six, यहाँ एन एच उधर से आ जाएगा बेटा C O, C H two whole four, इधर से बचाओ सी ओ, इसके एन मॉलिक्यूल चलते जाएंगे, इधर से एन एच। नाइलॉन होते हैं पॉलीअमाइड। चलो भाई पॉलीअमाइड हो गया यहाँ पर नाइलॉन सिक्स सिक्स, हेक्सामिथाइलिन डायमाइन और एडिपिक एसिड का होता है। तो देखो ये हो गया यहाँ पर अमाइड, ये यहाँ पर बन गया है अमाइड। ऐसे क्वेश्चन पूछते बेटा, ऐसे ही घुमा फिरा के नए क्वेश्चन कहाँ से कितने बनाएंगे, कॉन्सेप्ट तो वही चलते हैं। पिछले क्वेश्चन में पूछ लिया कि नाइलॉन है और यहाँ पे पूछ लिया कि पॉलीअमाइड है, नाइलॉन ही पॉलीअमाइड होता है, तो इस तरह क्वेश्चन यहाँ पर बन जाते हैं। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखिए बेटा, ये रहा, Bakelite is obtained from phenol by reacting with. Bakelite बनाने के लिए आप फिनॉल की रिएक्शन किससे करवाओगे? बेकेलाइट बनाने के लिए आप फिनॉल की रिएक्शन किससे करवाओगे? तो देखिए कैसे बनता है, सब लोगों को पता होगा, फिनॉल है, इसकी रिएक्शन आप फॉर्मेल्डिहाइड से करवाते हो H plus की प्रेजेंस में, तो फॉर्मेशन होता है इस मोनोमर का, इस मोनोमर से ही बेकेलाइट बनता है, ये हो गया, इसका फॉर्मेशन होता है और इसके पॉलीमराइजेशन करने पर बेकेलाइट आपको मिलता है। तो भाई आंसर देखते हैं कितने लोग दे रहे हैं, third answer C C C C C third answer मिल रहा है, थर्ड थर्ड बिल्कुल। फिनॉल की रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड से करवाते हो तो ये बनता है बेकेलाइट, और इसी रिएक्शन में, इसी रिएक्शन में ये भी बनता है, इसी रिएक्शन में ये भी बन जाता है ऑर्थो, और इससे बनता है नेवोलेक, इससे बनता है नेवो, नेवोलेक, नेवोलेक। जब वहां पर ऑर्थो पैरा ऑर्थो तीनों जगह वो हाइड्रोक्सी मिथाइल ग्रुप जड़ता है तो बेकेलाइट बन जाता है, और यहाँ पर नेवोलेक बनता है इस वाले केस में। क्लियर है? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा फॉर्मेल्डिहाइड। काफी इजी क्वेश्चन दे रखा था, फॉर्मेल्डिहाइड यहाँ पर आंसर हो जाएगा। चलिए भाई अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
देखिए अगला क्वेश्चन है, Buna N synthetic rubber is copolymer of. Buna N संश्लेषित रबर एक सहबहुलक है, किसका सहबहुलक है ये? बोलिए भाई। ब्यूना एन, तो ब्यूना एन का जो ब्यूना है वो तो प्रदर्शित कर रहा है आपके सामने, ब्यूना है तो ये ब्यूना तो रिप्रेजेंट करता है ब्यूटाडाइन को, ये ब्यूना का जो है ये तो रिप्रेजेंट करता है ब्यूटाडाइन को, ब्यूटाडाइन ये होता है, ये तो रिप्रेजेंट करता है ब्यूटाडाइन को। अब दूसरा इसमें एन है, वो एन क्या होता है? ब्यूना एन में ये जो एन होता है ये एक्राइलोनाइट्राइल होता है, ये होता है acrylonitrile C H two double bond C H C N, इन दोनों से ये बनता है, इन दोनों का ये पॉलीमर होता है ब्यूना एन, इन दोनों से ये बनता है। देखें भाई कितने लोग इसका सही आंसर दे रहे हैं। फर्स्ट आंसर मिल रहा है, फर्स्ट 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 फर्स्ट, आराम से देखो भाई आंसर फर्स्ट दे रहे हो क्या? ब्यूटाडाइन तो है इसके अंदर, ब्यूटाडाइन तो है। ये स्टाइरीन है बेटा, अगर इसकी बात करोगे तो ये स्टाइरीन है, ये ब्यूना एस बनाता है, ये ब्यूना एन नहीं बनाता, ये ब्यूना एस बनाता है। जो भी फर्स्ट आंसर दे रहे हो वो समझ लो, यहां पर ब्यूना एस है वो, ब्यूना एन में ये होता है एक्राइलोनाइट्राइल, ठीक है ना। यहां पर ये आंसर नहीं आएगा, आंसर आ जाएगा सेकंड। ये देखो एक्राइलोनाइट्राइल प्लस ब्यूटाडाइन से बनता है ब्यूना एन, उससे तो ब्यूना एस बन जाता है। यहां पर ये तो सही दे रखा था लेकिन ये गलत दे रखा है, यहां पर पूरी गलत दे रखा है। B is the correct answer, C नहीं है, बी हो गया। एक्राइलोनाइट्राइल प्लस ब्यूटाडाइन का ये पॉलीमर होता है। निम्न में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? निम्न में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? Which of the following is not correctly match. बोलिए भाई, पहला दे रखा है इसने नियोप्रीन, तो नियोप्रीन सही बिल्कुल, इसका पॉलीमर होता है नियोप्रीन। इस क्लोरोप्रीन का, ये जो क्लोरोप्रीन है इसका पॉलीमर होता है ये नियोप्रीन, बिल्कुल करेक्ट है। इसके एन मॉलिक्यूल, तो ये तो करेक्ट दे रखा है। नियोप्रीन क्लोरोप्रीन का पॉलीमर होता है, बिल्कुल करेक्ट दे रखा है। नाइलॉन सिक्स सिक्स, तो नाइलॉन सिक्स सिक्स में एक तो होता है हेक्सामिथाइलिन डाई अमाइन, हेक्सामिथाइलिन डाई अमाइन, और दूसरा होता है एडिपिक एसिड, दूसरा होता है एडिपिक एसिड। तो एक बार चेक करें, यहां से बचेगा C O C H two four C O N H two, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। चलो भाई तीसरा आंसर दे रहे हो, तीसरे में क्या गलती कर दी है? तीसरे में टेरिलीन किसका होता है? टेरिलीन में होता है ग्लाइकोल, टेरिलीन में होता है ग्लाइकोल एक मोनोमर, और दूसरा जो मोनोमर है वो टरथैलिक एसिड होता है, टरथैलिक एसिड होता है।
टरथैलिक एसिड होता है। तो देखो सही तो लग रहा है, टेरिलीन में टरथैलिक एसिड और इथाइलिन ग्लाइकोल होता है। थर्ड आंसर दे रहे हैं सब लोग, क्यों है थर्ड में? तो देखें इसके अंदर यहां से सी ओ ओ एच, भाई यहां पर ऑक्सीजन आएगा, ओ मिसिंग है यहां पर, ऑक्सीजन मिसिंग है यहां पर, इसलिए ये गलत हो रहा है। ये पॉलीएस्टर होता है, ये पॉलीएस्टर होता है तो वो मिसिंग है ओ, इसलिए ये गलत हो रहा है, थर्ड यहाँ पर गलत है। और पॉलीमिथाइल एक्राइलेट, ये इसका पॉलीमर, मिथाइल एक्राइलेट का ये पॉलीमर होता है, यहाँ पर C H three C O C H three N, ये भी सही है। ये पॉलीमिथाइल मिथाइल एक्राइलेट होता है, ये भी करेक्ट है। यहाँ आपको गलत पूछा था तो तीसरा वाला गलत हो जाएगा, तीसरा वाला गलत है, वहां पर ऑक्सीजन मिसिंग है बेटा, बिल्कुल इतनी छोटी सी गलती भी दे देते हैं, वो आपको निकालना होती है, इतनी छोटी सी गलती भी आपको मिल जाएगी। चलिए भाई फोर्थ कैसे आया है, कोई पूछा फोर्थ तो कैसे आ रहा, फोर्थ तो सही है बेटा, फोर्थ में ये मिथाइल एक्राइलेट का होता है, ये हो गया मिथाइल, फिर मिथाइल एक्राइलेट, और इसका पॉलीमर दे रखा है वो करेक्ट दे रखा है। अगला क्वेश्चन देखें, ये रहा एक्रीलॉन एक कठोर सींग के समान दृढ़ तथा उच्च गुण गलनांक बिंदु रखने वाला पदार्थ होता है। निम्न में से कौन सी संरचना एक्रीलॉन की है? Acrolein is a hard honey and high melting honey and high melting material, which of the following represent its structure? ठीक है ना, ये एक्राइलोनाइट्राइल का पॉलीमर होता है भाई, C H two double bond C H C N, इसके एन मॉलिक्यूल जब कंडेंस होंगे, कंडेंस नहीं होंगे ऐड होंगे बोल दूं मैं, कंडेंस में तो वो भाई समबहुलक होता है, ऐड होंगे तो ये बनेगा, ये है यहाँ पर एक्रोलीन बोल दो इसको, एक्रोलीन बोल लो या ऑर्लोन भी बोलते हो आप इसको, ऑर्लोन भी बोलते हो। आंसर इसका थर्ड हो जाएगा, सब लोगों का आंसर थर्ड ही आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट है, मतलब डाउट नहीं है, थर्ड आंसर इसका हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। चलो भाई third answer, third is the correct answer है। अगला क्वेश्चन देखिए, which one of the following is the chain growth polymer. Chain growth polymer जब भी वर्ड आ जाए तो क्या समझोगे, आंसर दो भाई। चेन ग्रोथ पॉलीमर, स्टार्च है, न्यूक्लिक एसिड है, पॉलीस्टाइरीन है और प्रोटीन है। ऐसे तो करने वाले यूं भी कर सकते हैं कि जो अलग चीज है वो देख लूं, अलग चीज इसमें देख लूं। तो ये चेन ग्रोथ पॉलीमर का मतलब है एडिशन पॉलीमर, योगात्मक बहुलक, एडिशनल पॉलीमर योगात्मक बहुलक। तो स्टार्च कंडेंस होता है, संघनन बहुलक होता है ग्लूकोज का। कंडेंस का मतलब होता है जब दो ग्लूकोज यूनिट जुड़ती है तो एक वाटर मॉलिक्यूल हटता है। ये भी कंडेंस पॉलीमर है और ये एडिशनल पॉलीमर है। ये इस स्टाइरीन का C H two double bond C H C six H five, इसका एडिशन पॉलीमर होता है, एडक होता है C H two C H, यहाँ सी सिक्स एच फाइव, ये एडक्ट पॉलीमर होता है। थर्ड आंसर यहां पर हो जाएगा। प्रोटीन अमीनो एसिड का कंडेंस पॉलीमर होता है, संघनन बहुलक होता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पॉलीस्टाइरीन। थर्ड आंसर आप लोगों का आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट आंसर यहां पर मिल रहा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा, natural rubber in is which type of polymer. प्राकृतिक रबर किस प्रकार का बहुलक है? अब आंसर देना भाई, प्राकृतिक बहुलक है वो किस प्रकार का होना चाहिए? प्राकृतिक बहुलक है वो किस प्रकार का बहुलक होना चाहिए? देखें भाई, C H two double bond C H three C H double bond C H two, ये है आइसोप्रीन, और आइसोप्रीन का पॉलीमर होता है नेचुरल रबर। इस आइसोप्रीन के एन मॉलिक्यूल ऐड हो जाते हैं और फॉर्म करते हैं नेचुरल रबर सी एच टू। यहां पर बच्चा आ जाएगा C H three double bond, यहां पर आ जाएगा एच सी एच टू, ये इस तरह आगे चलता जाएगा एन मॉलिक्यूल। ये पॉलीआइसोप्रीन है या इसी पॉलीआइसोप्रीन को आप क्या बोलते हो? नेचुरल पॉलीमर बोलते हो। तो ये क्या है? एक तरह का एडिशन है, ये योगात्मक बहुलक है, एडिशन है, योगात्मक बहुलक है। सेकंड आंसर आ जाएगा, योगात्मक बहुलक है, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन दे रहे कुछ लोग, कोपॉलीमर नहीं है भाई, कोपॉलीमर में तो दो मोनोमर होना चाहिए, कोपॉलीमर में तो कितने मोनोमर होना चाहिए? दो मोनोमर होना चाहिए, तो इसमें दो मोनोमर कहाँ है? इसमें तो एक ही मोनोमर है। कोऑर्डिनेट पॉलीमर तो कुछ होते ही नहीं है, ठीक है। आगे चले, इसमें एडिशन हो गया उसके अंदर, बिल्कुल सही है, योगात्मक बहुलक है। आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखिए, the catalyst used in manufacture of polyethylene by Ziegler Natta method is. Ziegler विधि द्वारा पॉलीथीन के निर्माण द्वारा निम्न में से किस उत्प्रेरक का उपयोग करते हैं? कहने की बात है, जिगलर नाटा उत्प्रेरक आपको बताना है, जिगलर नाटा उत्प्रेरक ही आपको बताना है यहाँ पर। Ziegler, Ziegler Natta, Ziegler Natta catalyst आपको बताना है यहाँ पर। क्या होता है ये? एक तो होता है ये T I C L four, T I C L four होता है, और साथ में अगर चलोगे तो यहाँ पर ट्राई इथाइल, ट्राई इथाइल एल्यूमिनियम होता है, और कभी कभी मिथाइल का भी यूज़ आप कर सकते हो, कभी कभी आप मिथाइल का भी यूज़ कर सकते हो। ये जिगलर नाटा कैटालिस्ट है। सब लोगों का आंसर सेकंड आ रहा है, चेक करते हैं सेकंड में क्या क्या देखा है। टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड बिल्कुल सही है और ट्राई मिथाइल एल्यूमिनियम बिल्कुल सही है। ट्राई टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड, ट्राईफिनाइल एल्यूमिनियम गलत है, ठीक है ना। फिर टाइटेनियम ऑक्साइड ये गलत हो गया, ये भी गलत है। सेकंड करेक्ट आंसर है। इथाइलिन होता चाहिए लेकिन कभी कभी उसमें मिथाइलिन भी यूज कर लेते हैं। Second is the correct answer.
चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। In which of the following polymer the strong intermolecular hydrogen bonding is present? वह बहुलक जिसमें प्रबल अंतर आणविक एच बंध उपस्थित होना चाहिए, बोलिए भाई किसमें होता है? जब OH ग्रुप हो किसी में, OH ग्रुप प्रेजेंट हो, या फिर NHCO group present हो, या NH group present हो, इनके कारण ही तो एच बॉन्ड बनेगा। ये जब होंगे तभी एच बॉन्ड बनेगा बेटा, जब ये ग्रुप होंगे तभी एच बॉन्ड बनेगा, अगर ये नहीं है तो एच बॉन्ड बनेगा ही नहीं इसके अंदर। सेल्यूलोज ग्लूकोज का पॉलीमर है, इसके अंदर एच बॉन्ड बनेगा। नाइलॉन पॉलीअमाइड होता है, नाइलॉन पॉलीअमाइड है तो इसके अंदर भी एच बॉन्ड बनेगा, बनेगा क्योंकि NHCO group आ गया। पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड में किसी तरह का एच बॉन्ड नहीं बनेगा, ये पीवीसी है, यहां पर ये ग्रुप है ही नहीं, यहां पर एच बॉन्ड नहीं बनेगा। पॉलीआइसोप्रीन में भी नहीं बनेगा भाई। पॉलीआइसोप्रीन अगर आप लोगे तो ये है C H two C H three double bond C H C H two N, ये कहां से एच बॉन्ड बनाएगा? जब OH ग्रुप की प्रेजेंस हो, NH group हो या CONH group हो, तभी हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनती है। <coughs> पीवीसी में और पॉलीआइसोप्रीन में एच बॉन्डिंग नहीं बनेगी। ये पूछ रहा है कि उपस्थित होने चाहिए तो किस किस में उपस्थित है, पहले और दूसरे में, तो आंसर इसका चार हो जाएगा, पहले और दूसरे में आएगा चार हो जाएगा। चलिए भाई अगला देख लेते हैं। <coughs> लास्ट देखो ये पूरी रिएक्शन, लास्ट में आप देखो प्रोडक्ट Z will be, उत्पाद Z, ये बताइए आप इसके अंदर उत्पाद Z क्या होगा, बोलिए। अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है भाई, ये इतना क्वेश्चन है अपने पास। प्रोडक्ट Z यहाँ पर क्या होगा, चलो भाई यहाँ पर बोलिए क्या होगा, प्रोडक्ट Z क्या होगा। सिक्स मेंबर रिंग है, जब बेटा आप इसकी हाइड्रोक्सी अमाइन से रिएक्शन करोगे, हाइड्रोक्सी अमाइन से जब आप इसकी रिएक्शन करोगे तो यहाँ पर फॉर्म हो जाएगा ऑक्सिम, ये एक्स हो जाएगा ऑक्सिम। आंसर फर्स्ट दे रहे कई सारे लोग, देखते हैं बेटा। पहले ये ऑक्सिम बन जाएगा एक्स, और PCl5 से जब इसकी रिएक्शन होगी, PCl5 से जब आप रिएक्शन करवाओगे तो यहाँ पर रिएक्शन होगी बेकमन, बेकमन रीअरेंजमेंट होगा यहाँ पर, बेकमन रीअरेंजमेंट यहाँ पर होगा। और बेकमैन रीअरेंजमेंट में क्या होता है, रिंग एक्सपांशन हो जाता है, ये जो बॉन्ड है बेटा ये वो रीअरेंज होके यहाँ पर चले जाता है, तो यहाँ पर फॉर्मेशन हो जाएगा इस रिंग का, यहाँ जो फॉर्मेशन हो जाएगा सिक्स से सेवन मेंबर रिंग फॉर्म हो जाएगी। ये बन गया कैप्रोलेक्टम, क्या बन गया ये, कैप्रोलेक्टम बन गया है। और इस कैप्रोलेक्टम का ये कैप्रोलैक्टम बन गया है और इस कैप्रोलैक्टम का अगर आप पॉलीमराइजेशन करोगे, ये वाई हो गया आपका, इसका पॉलीमराइजेशन करोगे तो यहाँ पर फॉर्म हो जाएगा नाइलॉन सिक्स। क्या फॉर्म हो जाएगा? नाइलॉन सिक्स। तो आंसर सब लोग सिक्स थर्ड ही दे रहे हैं, नाइलॉन सिक्स, यही करेक्ट आंसर है। Third is the correct answer, nylon six है। तो भाई ये अराउंड थर्टी क्वेश्चन अपने पास बायोमोलिक्यूल और पॉलीमर के थे जो हमने सॉल्व किए हैं। और जब भी क्लास होती मैं एक ही बात बोलता हूँ भाई, ऐसे क्वेश्चन तो नहीं आएंगे, लेकिन ये जो क्वेश्चन किए इनके बेस कंसेप्ट आ सकते हैं। जैसे भाई हमने आइसो इलेक्ट्रिक पीएच निकाला तो उसमें मैंने आपको कॉन्सेप्ट दे दिया, उस कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। फिर जैसे माल्टोज की स्ट्रक्चर बना दी, सुक्रोज की स्ट्रक्चर बना दी, उनके कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चन आ सकते हैं। फिर हमने जैसे पॉलीअमाइड पढ़ लिया, नाइलॉन पढ़ रहा, उन उन कॉन्सेप्ट के ऊपर कुछ ना कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं। क्वेश्चन रिपीट हो नीट में ये तो कोई भी गारंटी के साथ नहीं बोल सकता है, ठीक है ना। यहाँ पर बोर्ड वाला काम तो होता है नहीं कि भाई कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाए। हाँ भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं बोल सकता हूँ कि इन कॉन्सेप्ट के ऊपर कहीं ना कहीं क्वेश्चन आप लोगों को मिल सकता है, ठीक है बेटा। तो थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए और इतने उत्साह के लिए, इतने उत्साह से आंसर देने के लिए। थैंक यू वेरी मच भाई, थैंक यू वेरी मच.